Hello everyone, TIKLE'S ACADEMY OF MATHS YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो में हम एक न्यू टॉपिक स्टार्ट करेंगे। टॉपिक का नाम है Correlation by rank और RANK CORRELATION, और आज हम इसका फर्स्ट प्रॉब्लम स्टडी करेंगे। तो देखिए जो प्रॉब्लम आज हमें सॉल्व करना है वो आपके सामने है। क्वेश्चन में क्या लिखा है हम पढ़ेंगे। क्वेश्चन में लिखा है calculate the coefficient of rank correlation for the following data. देखो यहाँ पे एक्स और वाई का डाटा दिया है। ये डाटा के लिए हमें coefficient of rank correlation find out करना है। तो चलो हम ये प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे, और जो कि ये फर्स्ट प्रॉब्लम है इसलिए हमने ये इजी प्रॉब्लम लिया है। इसके आने वाले दिनों में हम इसके डिफिकल्ट से डिफिकल्ट प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे। RANK CORRELATION फाइंड आउट करते समय इसमें दो टाइप के प्रॉब्लम्स आते हैं। पहला आता है नॉन रिपीटेड रैंक के लिए और दूसरा आता है रिपीटेड रैंक के लिए। एग्जाम में ज्यादातर रिपीटेड रैंक के प्रॉब्लम्स आते हैं, लेकिन आज ये फर्स्ट प्रॉब्लम है इसलिए आज हम ये बेसिक प्रॉब्लम ले रहे हैं और ये नॉन रिपीटेड रैंक का प्रॉब्लम है। अब ये नॉन रिपीटेड रैंक और रिपीटेड रैंक में क्या डिफरेंस है वो भी आपको समझ में आएगा। सबसे पहले आपको फार्मूला बता देते हैं कि अगर नॉन रिपीटेड रैंक है तो ऐसे में कोएफिशिएंट ऑफ RANK CORRELATION क्या होता है। तो देखो फार्मूला हम आपको बता रहे हैं, फार्मूला ये है, कोएफिशिएंट ऑफ RANK CORRELATION को स्मॉल are से शो किया जाता है और इस, और ये फाइंड आउट करने के लिए फार्मूला होता है that is 1 minus 6 summation of D square divided by, that is N, N square minus 1। देखो ये है कोएफिशिएंट ऑफ RANK CORRELATION का formula for non repeated ranks. इसमें जो आर है, आर का मतलब होता है कोएफिशिएंट ऑफ RANK CORRELATION. इसमें जो डी है, डी यानी होता है डिफरेंस इन रैंक। यहां पे जो एन है, एन माने नंबर ऑफ टर्म्स, ठीक है। यहां पे जो, आ, यहां पे जो एक्स और वाई का डाटा दिया है उसमें नंबर ऑफ टर्म्स क्या है, यहां पे, आ, कितने नंबर्स दिए हैं वो होता है एन। लेकिन ये जो फार्मूला है ये नॉन रिपीटेड रैंक के लिए है। अब आप कहेंगे कि रिपीटेड रैंक के लिए फार्मूला क्या होता है, तो इसी टाइप का होता है, बस आपको इसमें दो तीन टर्म्स और उसमें ऐड करना पड़ता है क्योंकि वहां पे जो है रैंक रिपीट होती है। तो फार्मूला कुछ ऐसा ही होता है, वो भी हम आपको आगे जो हम इसका नेक्स्ट प्रॉब्लम लेंगे उसमें बताएंगे, ठीक है। दोनों टाइप के प्रॉब्लम्स आपको समझ में आना बहुत जरूरी है। तो फिलहाल ये फर्स्ट प्रॉब्लम है इसलिए ये हमने इजी प्रॉब्लम लिया है, ये आपको जल्दी समझ में आ जाएगा। तो चलो यहां पे हम RANK CORRELATION फाइंड आउट करेंगे बाय यूजिंग this formula, ठीक है। तो यहां पे हम सबसे पहले क्या करेंगे, सॉल्यूशन में सबसे पहले यहां पे एन का वैल्यू यहां पे चेक करेंगे कि हियर यहां पे एन का वैल्यू क्या है, एन यानी नंबर ऑफ टर्म्स। तो यहां पे हम काउंट करेंगे 1 2 3 4 5 6। तो यहां पे 6 टर्म्स दी है, इसका मतलब एन का वैल्यू हो गया 6। वहां पे जो हमें एन पुट करना है ना, वो एन हमने यहां पे मेंशन कर लिए, एन का वैल्यू यहां पे 6 है। अब वो फार्मूले से आपको अगर coefficient of rank correlation find out करना है तो आपको अब डी का वैल्यू पता होना चाहिए। डी यानी क्या होता है, डी यानी होता है डिफरेंस इन रैंक। तो चलो हम ये डी का वैल्यू ये फाइंड आउट करेंगे, लेकिन देखो इसके सामने क्या लिखा है, समेशन।
इसके सामने समेशन यानी समेशन ऑफ डी स्क्वायर, तो ऐसे में एक हम टेबल बनाएंगे, वो टेबल के थ्रू हम पहले summation of D square find out करेंगे, वो फिर यहाँ पे पुट करेंगे, तब जाके ये कहीं सॉल्व होगा। तो ये देखिए हमने यहाँ टेबल बना लिए है, ये टेबल के थ्रू हमें यहाँ समेशन ऑफ डी स्क्वायर का वैल्यू फाइंड आउट करना है। अब ये कैसे फाइंड आउट करते हैं वो समझ लो। टेबल में क्या क्या लिखना है, तो सबसे पहले एक्स और वाई का डाटा देखो, एक्स और वाई का जो डाटा दिया है ये आपको पहले दो कॉलम में लिखना है। तो एक्स का डाटा लिख लेंगे 2 4 5 6 8 11, तो ये हो गया एक्स का डाटा। वाई का डाटा लिखो 18, then 12, then 10, then 8, then 7 और ये 5, तो ये हो गया एक्स और वाई का डाटा। ठीक है, अब इसके बाद आपको ये कॉलम में क्या करना है, ये कॉलम में आपको फाइंड आउट करना है रैंक इन एक्स। ठीक है, रैंक इन एक्स को हम यहाँ पे आर वन ऐसा कहेंगे और ये कॉलम में आपको फाइंड आउट करना है रैंक इन वाई, इसको हम यहाँ पे are to कहेंगे। ठीक है, आर वन are to. आप यहाँ पे नेमिंग कुछ भी दे सकते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता। कुछ बुक्स में आर एक्स आर वाई ऐसा लिखा है, तो कुछ बुक्स में आर वन are to ऐसा लिखा है, तो कुछ बुक्स में एक्स डैश वाई डैश ऐसा लिखा है। अब आपको आपके कॉलेज में क्या पढ़ाते हैं आपको उसी के अकॉर्डिंग चलना चाहिए। अगर आपके लेक्चरर आर वन are to पढ़ा रहे तो आपको आर वन are to के अकॉर्डिंग सॉल्व करना है, आर एक्स आर वाई पढ़ा रहे तो आपको उसके अकॉर्डिंग चलना है। ठीक है, तो ठीक है, तो यहां पे हम मेंशन कर लेते हैं कि rank in x, rank in x को हमने क्या कहा है, आर वन कहा है, और रैंक इन वाई को हमने क्या कहा है, are to कहा है। ये मेंशन करना जरूरी है कि आपने आर वन और are to क्या क्या लिए हैं। तो आ, जो आर वन है, आर वन मतलब rank in x and R two माने रैंक इन वाई। ठीक है, और अब इसके बाद आपको यहाँ पे रैंक कैसे फाइंड आउट करना है वो भी बताएंगे, लेकिन इसके बाद आपको इसके बाद के कॉलम में आपको डी फाइंड आउट करना है। ये जो डी है ना, ये डी फाइंड आउट करना है। और हमने क्या कहा था, डी यानी क्या होता है, डिफरेंस इन रैंक। तो ये रैंक का डिफरेंस, तो आपको R one minus R two करना है, R one minus R two इसमें करना है। और लास्ट में आपको डी का स्क्वायर करना है, लास्ट में यहाँ डी का स्क्वायर करना है। जो भी आप यहाँ पे डी फाइंड आउट करोगे उसका स्क्वायर आपको वहां करना है। ठीक है, तो चलो अब सबसे पहले निकालते हैं रैंक, क्योंकि जब तक आपका रैंक नहीं निकलेगा तब तक डी नहीं निकलेगा। तो रैंक कैसे फाइंड आउट करता है, देखो बहुत ही सिंपल है ये रैंक। नंबर ऑफ स्टूडेंट्स को ये टॉपिक जो है वो आसान लगता है और नंबर ऑफ स्टूडेंट्स इसको आसानी से सॉल्व कर लेते हैं, क्योंकि रैंक फाइंड आउट करना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। ठीक है, लेकिन ये इजी प्रॉब्लम है, इसीलिए आपको ये आज इजी लगेगा, लेकिन इसके आने वाले दिनों में जब हम डिफिकल्ट प्रॉब्लम लेंगे तो वहां पे नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कंफ्यूज होते हैं, तो वो भी आपको समझना जरूरी है। ठीक है, तो चलो यहाँ पे रैंक फाइंड आउट करते हैं। सबसे पहले आर वन, आर वन यानी रैंक इन एक्स। तो अगर आपको एक्स का रैंक फाइंड आउट करना है तो क्या करो, ये जो एक्स के नंबर्स है इसमें सबसे बड़ा नंबर कौन सा है वो चेक करो। ठीक है, तो यहाँ पे सबसे बड़ा नंबर है 11, इसका मतलब इसका रैंक हो जाएगा 1, तो हम इसका रैंक लिखेंगे 1। इसका मतलब सबसे बड़े नंबर को फर्स्ट रैंक दे दो, उससे छोटे नंबर को सेकंड रैंक दे दो, उससे छोटे नंबर को थर्ड रैंक दे दो, उसके छोटे नंबर को फोर्थ रैंक दे दो। इस तरह से आपको रैंक देना है। ठीक है, तो ये एक्स में सबसे बड़ा नंबर 11 है तो उसका हो गया रैंक 1।
इलेवन से छोटा नंबर कौन सा है, एट है, उसका रैंक हो गया टू, ठीक है। एट से छोटा नंबर सिक्स है, उसका रैंक हो गया थ्री। सिक्स से छोटा नंबर फाइव है, इसका रैंक हो गया फोर। फाइव से छोटा नंबर फोर है, इसका रैंक हो गया फाइव। और फोर से छोटा नंबर टू है तो इसका रैंक हो गया सिक्स। देखो इस तरह से हमने यहाँ पे rank in X find out कर लिए, यानी आर वन, ठीक है, एक्स का रैंक हमने यहाँ पे पता कर लिए। अब यहाँ पे are to find out करना है। Are to यानी रैंक इन वाई। देखो are to यानी क्या होता है, रैंक इन वाई। तो वाई में अगर आपको रैंकिंग करना है तो वाई में सबसे बड़ा नंबर कौन सा है वो चेक करो। तो वाई में सबसे बड़ा नंबर है एटीन, ठीक है, ठीक है, जो पहला दिया है एटीन, इसका मतलब इसका रैंक हो गया वन। एटीन से छोटा नंबर कौन सा है, ट्वेल्व, इसका रैंक हो गया टू। ट्वेल्व से छोटा नंबर है टेन, इसका रैंक हो गया थ्री। टेन से छोटा नंबर एट, इसका रैंक हो गया फोर। एट से छोटा नंबर सेवन, इसका रैंक हो गया फाइव। और सेवन से छोटा नंबर सिक्स, इसका सॉरी सेवन से छोटा नंबर फाइव, इसका रैंक हो गया सिक्स, ठीक है। इस तरह से हमने यहाँ पे rank in X and rank in Y find out कर लिए, ठीक है। और जैसा हमने कहा था स्टार्टिंग में कि ये नॉन रिपीटेड रैंक का प्रॉब्लम है, तो ऐसे में देखो कोई भी रैंक जो है वो रिपीट नहीं हो रहा है, जबकि जो रिपीटेड रैंक वाले प्रॉब्लम है उसमें रैंक जो है वो रिपीट होते हैं। इसका मतलब यह है कि जो नंबर्स है वो सेम रहेंगे। जैसे देखो इलेवन जो है यहाँ पे डबल से नहीं आया, एट जो है वो यहाँ डबल से नहीं है, ठीक है। यहाँ पे देखो ये y के कॉलम में 18 जो है वो डबल नहीं है, 12 यहाँ पे डबल नहीं है, मतलब कोई एक नंबर जो है वो रिपीट नहीं हो रहा है। जबकि जो इसके बाद के प्रॉब्लम्स हम लेंगे उसमें नंबर जो है वो रिपीट होंगे, कई बार दो बार रिपीट होता है, तीन बार रिपीट होते हैं, चार बार रिपीट होते हैं, ऐसे नंबर्स आते हैं जब रिपीट होते हैं। तो ऐसे में रैंक कैसे फाइंड आउट करना, कैसे रैंक का डिवीजन होता है, ये भी आपको समझ में आना जरूरी है, वो हम नेक्स्ट प्रॉब्लम में जरूर लेंगे। तो ये देखिए फिलहाल हमने यहाँ पे रैंक फाइंड आउट कर लिए आर वन are to, और अब यहाँ पे डिफरेंस क्रिएट करना है, यानी स्मॉल डी फाइंड आउट करना है, ये दोनों के बीच में डिफरेंस ले लो, तो R one minus R two ही अपना स्मॉल डी होता है। तो चलो यहाँ पे करेंगे सिक्स माइनस वन तो ये हम लिख लेंगे फाइव, फाइव माइनस टू तो ये हो गया थ्री, फोर माइनस थ्री तो ये हो गया वन, थ्री माइनस फोर तो ये हो गया माइनस वन, टू माइनस फाइव तो ये हो गया माइनस थ्री, वन माइनस सिक्स तो हो गया माइनस फाइव। इस तरह से हमने स्मॉल डी फाइंड आउट कर लिए। और अब इसके बाद ये स्मॉल डी जो आपने फाइंड आउट किए इसका स्क्वायर करना है। देखो लास्ट इसमें स्क्वायर करना है, फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, थ्री का स्क्वायर नाइन, वन का स्क्वायर वन, वन का स्क्वायर वन, थ्री का स्क्वायर नाइन और फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव। इस तरह से हमने यहाँ पे डी स्क्वायर जो है वो भी हमने यहाँ पे फाइंड आउट कर लिया। और अब आपको क्या करना है, ये डी स्क्वायर का सम करना है, समेशन करना है। देखो हमने लास्ट में यहाँ पे कॉलम लिखा है, यहाँ पे आपको समेशन ऑफ डी स्क्वायर करना है। देखते हैं समेशन ऑफ डी स्क्वायर क्या आता है, ठीक है। ये डी स्क्वायर की वैल्यू का सम करना है, तो 25 प्लस 25 कितना हो गया 50, और ये 50 और ये 9 नाइन मतलब ये हो गया एटीन, तो फिफ्टी प्लस एटीन हो गया सिक्सटी एट और सिक्सटी नाइन सेवेंटी, तो ये हो गया सेवेंटी। तो फाइनली हमने summation of D square find out कर लिए, क्या आया सेवेंटी। तो इस तरह से हमने जैसा कहा था कि यहाँ पे वैल्यू पुट करने के लिए डी चाहिए आपको, देखो डी स्क्वायर चाहिए तो डी स्क्वायर का समेशन मिल चुका है सेवेंटी। तो ये सेवेंटी उठा के यहाँ पुट करो, एन की वैल्यू पुट करो, सॉल्व करो, तो वही हो जाएगा आपका कोएफिशिएंट ऑफ RANK CORRELATION. समझ में आया आपको? तो चलो अब यहाँ पे हम सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे हमें स्टेटमेंट में लिखना है, तो therefore coefficient of rank correlation, coefficient of rank correlation, तो ये हमने लिखा है कोएफिशिएंट ऑफ RANK CORRELATION और ये फार्मूला आर, और ये फार्मूले में अब वैल्यूज पुट अप करना है, तो हम लिख लेंगे one minus six summation of D square यानी सेवेंटी, तो हम लिख लेंगे six into seventy divided by N. N का वैल्यू क्या है, देखो एन यानी नंबर ऑफ टर्म्स वो सिक्स है, ठीक है। देन यहाँ पे एन स्क्वायर माइनस वन यानी सिक्स का स्क्वायर, ठीक है, तो ये थर्टी सिक्स माइनस ऑफ वन ऐसे, ठीक है। और अब ये सॉल्व करो बस, तो ये देखो सिक्स और सिक्स कैंसिल हो जाएगा और ये थर्टी सिक्स माइनस वन हो जाएगा थर्टी फाइव, मतलब ये कुछ ऐसा हो जाएगा वन माइनस न्यूमरेटर में सेवेंटी डिवाइडेड बाय थर्टी फाइव, ठीक है। तो सेवेंटी बाय थर्टी फाइव कितना हो जाएगा टू, तो ये हम यहाँ लिख लेंगे वन माइनस टू और one minus two minus one. So finally हमें आर मिल गया दैट इज माइनस वन। तो फाइनली हमने RANK CORRELATION फाइंड आउट कर लिए, दैट इज आया माइनस वन। बस नीचे स्टेटमेंट में लिख लो। तो ये फाइनली हमने यहाँ लिख लिया है therefore coefficient of rank correlation that is R equal to minus one. तो फाइनली क्वेश्चन में जो फाइंड आउट करने के लिए कहा है वो हमने फाइंड आउट कर लिए, प्रॉब्लम यहीं पे कंप्लीट हो गया। उम्मीद करते हैं कि ये प्रॉब्लम आपको समझ में आया होगा। ये प्रॉब्लम आपको अपनी प्रैक्टिस बुक में जरूर सॉल्व करके देख लेना चाहिए। ये था RANK CORRELATION, ये टॉपिक का फर्स्ट प्रॉब्लम। इसके आने वाले दिनों में हम इसके और भी नंबर ऑफ प्रॉब्लम्स कवर करेंगे ताकि इसकी अच्छी खासी प्रैक्टिस हो जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.